Very good morning to you all. Welcome back in my maths class. हमने हमारी लास्ट क्लास में सीखा था यूज़ ऑफ कोमा, कि जो कोमा है डिजिट में हम उसका कैसे यूज़ करते हैं, उनको प्लेस वाइज हम कैसे सेपरेट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है multiplication, जिसका पार्ट टू, पार्ट वन हमने क्लियर कर लिया था, जिसमें वन डिजिट और टू डिजिट के multiplication हमने सॉल्व किए थे। आज है four digit by four digit by three digit multiplication, कि हमारे पास ऊपर कितना डिजिट है, फोर डिजिट, तो four digit by four digit को हम कितने डिजिट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, थ्री डिजिट से। Now let's start. सबसे पहले है वन, वन को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन से, तो क्या आंसर आएगा? किसी भी डिजिट को हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो आंसर सेम वो डिजिट होता है। इट मीन्स वन को नाइन से करेंगे तो आंसर होगा nine. One multiply by two is equal to two, one multiply by three is equal to three, one multiply by six is equal to six. Second digit को मल्टीप्लाई करने के लिए हम यहाँ वंस की जो डिजिट है उसके नीचे क्या लगाएंगे, multiplication का sign. Next two multiply by nine, two nine जा एटीन, एटीन का एट, वन यहाँ carry. Two multiply by two, two two जा four, four plus one is equal to five. Two multiply by three, two three जा सिक्स, तो हम यहाँ कितना मेंशन करेंगे, six. Two multiply by six, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो यहाँ पे कोई कैरी भी नहीं है, तो हम डायरेक्ट यहाँ पे कितना आंसर लिख देंगे, ट्वेल्व। अगर यहाँ पे नेक्स्ट डिजिट होता तो हम उसके ऊपर वन, जो ये वन है वो ऊपर कैरी होता, बट यहाँ पे कोई डिजिट नहीं है, इट मीन्स हम यहाँ पे पूरा कितना लिखेंगे, ट्वेल्व। नेक्स्ट है थर्ड नंबर में सेवन, तो यहाँ पे ये थर्ड नंबर पे है, यहाँ पे हमने वन मल्टीप्लाई का साइन मेंशन किया, अब हम करेंगे टू, वन टू, देन हम मल्टीप्लाई स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले है सेवन मल्टीप्लाई बाय नाइन, तो हमें सेवन की टेबल कितनी बार बोलनी पड़ेगी, सेवन टाइम। आंसर होगा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री का थ्री, सिक्स कैरी। नेक्स्ट है seven multiply by two is equal to fourteen, fourteen plus six fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, तो यहाँ ट्वेंटी का ज़ीरो, टू कैरी। नेक्स्ट है सेवन मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो सेवन थ्री ज़ा twenty one, twenty one plus two carry है तो कितना बनेगा ट्वेंटी थ्री, यहाँ मेंशन करेंगे थ्री टू कैरी। नेक्स्ट है सेवन मल्टीप्लाई बाय सिक्स, Forty two forty two plus carry कितना है? टू तो ये ऐड करेंगे तो कितना बनेगा? फोर्टी थ्री फोर्टी फोर तो यहाँ पे मेंशन कर देंगे फोर्टी फोर कंप्लीट है। नेक्स्ट कोई डिजिट नहीं है। एडिशन का साइन और अब हम इनको ऐड करेंगे। ये हमारा जो multiplication का सम है वो एंड हो गया तो हमने यहाँ पे लाइन मेंशन करनी है। नाइन एट और टू टेन टेन का ज़ीरो वन कैरी थ्री और one four four plus five four और फाइव नाइन नाइन और three nine ten eleven twelve twelve का टू वन कैरी सिक्स और सिक्स ट्वेल्व ट्वेल्व और वन थर्टीन थर्टीन का थ्री वन कैरी टू और वन थ्री थ्री और three six four one five four. तो हमारा क्या आंसर आया? One tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh. तो one two three comma one two comma forty five lakh sixty three thousand two hundred nine. तो स्टूडेंट्स, जो मैंने आपको एक multiplication एक्सप्लेन किया है four digit by three. Similarly आप फाइव डिजिट हो, फोर डिजिट हो, उसको आप थ्री डिजिट से या फोर डिजिट से सेम मेथड से आप उनको multiplication सॉल्व कर सकते हैं। बस वहाँ पे आपको जो multiplication का साइन है वहाँ पे अगर आपके multiplication में नीचे अगर नंबर्स नंबर्स ऐड हो रहे हैं तो वहाँ पे multiplication को सॉल्व करते समय आपके वहाँ पे भी उसमें multiplication का जो साइन है वो ऐड हो जाएंगे एंड ये सारा सिमिलर है। तो ये आपका होमवर्क है। यहाँ पे मैंने फाइव multiplication के सम मेंशन किए हैं जो आपको सेल्फ अपनी नोटबुक में सॉल्व करके मुझे फ़ोटो सेंड करना है। That's all for today, thank you.